हे स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में ना हम स्ट्रेट फॉरवर्ड ये देखेंगे कि अगर आप Commerce Students हो, चाहे Bcom, MCom या किसी और सिमिलर कोर्स में आप ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हो या कर चुके हो, तो आपके पास अकाउंटिंग फील्ड में ऐसे क्या-क्या ऑप्शंस हैं जिसके थ्रू आप minimum 20,000 rupees per month earn कर सकते हो। तो ऐसे बहुत सारे मेथड्स के ऊपर हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में, ठीक है। आगे स्टार्ट करने से पहले एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा था। आपको पता है कि हमारे 25 Certificate Courses रहते हैं जो बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक है, return filing, registration and all things जो उनके नियर बाय होती है। तो वो कोर्सेज अभी बहुत हैवी डिस्काउंट पे अवेलेबल हैं उन स्टूडेंट्स के लिए जो फाइनेंशियली, अ, इतने स्ट्रांग नहीं है और फुल फीस प्रोवाइड नहीं कर पाएँगे। तो आप ज्वाइन कर सकते हो जस्ट 400 रुपीज़ पर सब्जेक्ट के अराउंड फीस पे। तो ये 25 कोर्सेज आप ज्वाइन कर सकते हो और इन कोर्सेज को करने के बाद स्टूडेंट्स 50,000 से ज़्यादा अर्न कर रहे हैं। इनफैक्ट कुछ स्टूडेंट ऐसे भी हैं जो 2 लाख 3 लाख रुपए महीना भी अर्न कर रहे हैं। और अगर आपको लगता है कि इतना प्रैक्टिकली कैसे पॉसिबल है, तो ऐप डाउनलोड करिए, कोर्स के अंदर फ्री वीडियोस भी हैं, आप पहले उनको चेक करिए और समझिए कि कैसे अर्निंग का स्कोप इतना ज़्यादा इसमें एग्जिस्ट करता है। और इसके अंदर आपको GST, income tax, Tally, RP nine, Tally Prime, audit, loan, financial account, इस तरीके के सारे कोर्सेज मिल जाएँगे। तो अगर आप चाहते हो कि एक चार्टर्ड अकाउंटेंट से एक्सपर्टाइज लेवल लेना चाहते हो और सीखना चाहते हो प्रैक्टिकली, तो इस अपॉर्चुनिटी को मिस बिल्कुल भी मत करना। स्टूडेंट्स भी आते हैं, 2000 चार्ज कर रहे हो तो 20,000 आप चार्ज कर सकते हो। और ये एक बैच में जरूरी नहीं है, आपने दो बैच पढ़ाए, पाँच पाँच बच्चे भी आ गए तो भी आपके उसके हिसाब से कवर हो गया। हाँ, फीस कम है तो आप उसके हिसाब से कैलकुलेशन अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। तो अर्निंग पोटेंशियल यहाँ पे है 10,000 टू 15,000 आप इनिशियली आराम से अर्न कर सकते हो और ओवर द टाइम आप उसको अपनी इनकम को इंक्रीज कर सकते हो जैसे जैसे आपके स्टूडेंट इंक्रीज होते जाएँगे। इसके बाद हमारे पास ऑप्शन आता है social media management for financial advisors. अगर आप चाहो तो जो फाइनेंशियल एडवाइजर्स हो गए या कोचिंग इंस्टीट्यूट्स हो गए, ऑनलाइन मोड में जो पढ़ाते हैं या ऑफलाइन मोड में जो पढ़ाते हैं, जो आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड है, तो आप उनके सोशल मीडिया हैंडल्स को मैनेज कर सकते हो। यहाँ पे आपके पास एक बेनिफिट है कि आपको सब्जेक्ट की अच्छे से नॉलेज है, आपको पता है कि अकाउंटिंग, बिजनेस, इकोनॉमिक्स, टैक्सेशन कैसे वर्क करता है, तो आप उन एजुकेटर्स के लिए या फाइनेंशियल क्रिएटर्स के लिए कंटेंट ईजिली प्रिपेयर कर सकते हो। तो यहाँ पे एजुकेटर को बहुत ज़्यादा एफर्ट्स देने की रिक्वायरमेंट नहीं होगी। अदरवाइज क्या होता है, नॉर्मली एक चैलेंज आता है कि अगर हम किसी वीडियो एडिटर को या ग्राफिक डिज़ाइनर को हायर करते हैं तो वो नॉर्मली नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड से होते हैं, तो उनको कॉमर्स की नॉलेज नहीं होती है, तो सारा कंटेंट उनको पहले से एक एक वर्ड प्रॉपरली ड्राफ्ट करके देना पड़ता है। बट यहाँ पे अगर आपको कॉमर्स की पहले से नॉलेज है तो ये प्रॉब्लम आपके साथ नहीं आएगी। तो आप उनको फाइनेंशियल एडवाइजर्स या जो भी एजुकेटर्स हैं, आप उनको कह सकते हो कि मेरा इसमें बैकग्राउंड है और मुझे ग्राफिक डिज़ाइनिंग और वीडियो एडिटिंग आती है, या जो भी आपको आता है, और उसके हिसाब से आप सर्विसेज उसमें दे सकते हो। आप उनके लिए कंटेंट क्रिएशन करना, उसको शेड्यूलिंग करना या सोशल मीडिया पे एंगेजमेंट को इंक्रीज करने का काम कर सकते हो। और यहाँ पे भी अगर आपने 3-4 ऐसे क्लाइंट्स मैनेज कर लिए तो आप यूजुअली आराम से 10 से बीस हज़ार रुपये महीना आराम से अर्न कर सकते हो, ठीक है। फिर इसके बाद आती है फ्रीलांस बुक कीपिंग। बुक कीपिंग का मतलब होता है कि यहाँ पे ना आप अकाउंटिंग कर रहे हो उनकी, टैक्सेशन एंड अकाउंटिंग दोनों डिफरेंट चीज़ है। टैक्सेशन वाले पार्ट पे भी मैं आपको बताऊंगा, बट यहाँ पे मैं आपको कह रहा हूँ बुक कीपिंग यानी कि आप उनकी अकाउंटिंग कर रहे हो। अकाउंटिंग करने के दो मेथड होते हैं, या तो आप किसी शॉप पे या किसी छोटे बिजनेस पे या बड़ी कंपनी में आप एज एन accountant जॉब पे वहाँ पे ज्वाइन करते हो। तो यहाँ पे क्या होगा, पूरा दिन आप एक कंपनी में जॉब वर्क कर रहे होंगे और वहाँ से एक फिक्स सैलरी आप ले रहे होंगे। दूसरा तरीका क्या होता है जो ज़्यादा अर्निंग वाला रहता है कि आप पार्ट टाइम अकाउंटिंग का वर्क मैनेज कर रहे हो अलग-अलग क्लाइंट्स का। तो मान के चलिए कि आपने पूरे महीने में 10 क्लाइंट ऐसे लिए और 10 क्लाइंट का वर्क मैनेज करो, बहुत आराम से हो जाता है, दिक्कत नहीं आती है। और हर क्लाइंट से अगर आप महीने के 5000 रुपीज़ भी चार्ज कर रहे हो तो 50,000 रुपये आपका महीने की इनकम जनरेट होनी शुरू हो गई। इसके ऊपर और टैक्सेशन वाले के ऊपर एक बहुत डिटेल वीडियो है मेरी, आ, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, अदरवाइज CA Piyush Gupta के नाम से मोबाइल ऐप है, वो डाउनलोड करना। वहाँ पे मैंने पूरा समझाया है कि कैसे अकाउंटिंग के वर्क करके क्लाइंट का कैसे क्लाइंट बनेंगे और उससे कैसे आप मतलब बाकी स्टूडेंट जो है ना 50,000 महीना से लेकर 4-5 लाख रुपए महीना तक कमा रहे हैं बिना सीए बने, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें आप देख सकते हो। तो इसके लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि या तो दो तरीके रहते हैं, या तो आप वन टू वन पर्सन से, शॉपकीपर से ऑफलाइन में मिलें और उनको कहें कि मैं आपका अकाउंटिंग का वर्क करना चाहता हूँ। अगर आप ऑनलाइन वो मोड में करना चाहते हैं तो ये कुछ फ्रीलांसिंग वेबसाइट्स होती हैं, आप नोट कर सकते हो। अपवर्क हो गया या फ्रीलांसर हो गया, गूगल पे आप सर्च करेंगे आपको मिल जाएगा, या Linkedin पे अपनी प्रोफाइल्स को अच्छे से प्रिपेयर करिए और वहाँ पे लिस्ट करिए कि आप ये अकाउंटिंग की, बुक कीपिंग की सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं। स्टार्टिंग में कोशिश करें कि आप छोटे बिजनेस को कैटर करो, ज़्यादा बड़े बिजनेस पे टारगेट मत करिए। कोई सामने से आता है that's a very good thing, but आपका फोकस होना चाहिए छोटे बिजनेस का स्टार्टिंग में। रीज़न बीइंग कि जो बड़े बिजनेस होंगे उन्होंने अपने पास अकाउंटेंट को, फुल टाइम अकाउंटेंट को हायर किया होगा और वो सारा वर्क अपना किसी ना किसी से ऑलरेडी करा रहे होंगे। जो छोटे बिजनेस हैं वो परेशान होते हैं, अपने आप भी नहीं कर पाते हैं और किसी को फुल टाइम हायर भी नहीं कर पाते हैं क्योंकि वहाँ पे कॉस्टिंग थोड़ी ज़्यादा हो जाती है। तो ऐसे में आप उनका पार्ट टाइम वर्क कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया 20,000 तो बहुत नॉमिनल चीज़ है, आप मंथली अर्न कर ही सकते हो। और अगर आपको प्रॉपर नॉलेज है और आपको टिप्स पता है कि कैसे क्लाइंट बनाने, तो आप आराम से 50,000 रुपये से भी ज़्यादा महीने के अर्न कर सकते हो सिर्फ अकाउंटिंग वर्क से। Taxation is a different thing.
इसके बाद आता है taxation preparation services. Taxation preparation services के ऊपर तो बहुत सारी मेरी वीडियोस हैं, आप Youtube पे भी देख सकते हैं और अगर सारा एक जगह आपको प्रॉपरली तरीके से देखना है तो C M Piyush Gupta mobile app देख लेना, डाउनलोड करके मोबाइल में। तो वहाँ पे आपको पूरा इसके ऊपर इन डेप्थ वेबिनार मिल जाएगा और वीडियोस मिल जाएंगी कि कैसे आप इसके थ्रू लैक्स में अर्न कर सकते हो। तो टैक्सेशन प्रिपरेशन सर्विस के लिए आप क्लाइंट का ना टैक्सेशन का काम कर रहे हो, जीएसटी का रिटर्न फाइलिंग का, रजिस्ट्रेशन का, उनको कंसल्टेंसी देने का, इनकम टैक्स का कर रहे हो। और अगेन इंपॉर्टेंट थिंग, ये सारी चीज़ें जो मैं बता रहा हूँ ये कोई भी कर सकता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपके लिए इसमें कोई मिनिमम क्वालिफिकेशन की, साइंस कॉमर्स आर्ट्स का कोई भी कर सकता है और टेंथ पास आउट कोई भी कर सकता है, ठीक है। इसमें सीए होना या एडवोकेट होना ऐसा जरूरी नहीं है। यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, छोटे बिजनेसेस की रिटर्न फाइलिंग में वर्क कर सकते हैं। छोटा बिजनेस इन द सेंस कि जो 1 करोड़ 2 करोड़ तक का भी जिनका सेल रहती है, टर्नओवर होता है, उन तक का आप बड़े आराम से कर सकते हो। और जैसे जैसे आपकी प्रैक्टिस होती जाएगी तो आप बड़े क्लाइंट्स भी हैंडल कर सकते हो। स्टार्टिंग में आप छोटे लेवल से स्टार्ट कर सकते हो, अपने फ्रेंड्स से, अपनी फैमिली लेवल से स्टार्ट कर सकते हो, फिर धीरे धीरे आपको क्लाइंट्स मिलते जाएंगे। अगेन मैं कहूँगा कि वो प्लेलिस्ट Youtube पे देख लेना कि क्लाइंट कैसे बनते हैं, या ऐप के अंदर देख लेना, वहाँ पे आपको काफ़ी नॉलेज इसके बारे में मिल जाएगी। और यहाँ पे तो स्टूडेंट्स जो हैं वो मैंने आपको बताई है 50,000 प्लस अर्न कर रहे हैं। इसके बाद क्या होता है, इसके बाद ऑप्शन आता है content writing for freelance blogs. अब देखो ब्लॉग्स कंपैरेटिवली पहले के कंपैरिजन में थोड़ा कम हो गया है, क्योंकि अब Youtube पे और Instagram पे कंटेंट लोग ज़्यादा प्रिपेयर करने लगे हैं। बट आज भी आप देखेंगे तो फा-, अ, जो finance से रिलेटेड बहुत सारे ब्लॉग्स एग्जिस्ट करते हैं, वेबसाइट्स एग्जिस्ट करती हैं, जहाँ पे जो वेबसाइट के ऑनर होते हैं वो टैक्सेशन और अकाउंटिंग से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं। तो यहाँ पे आप उनके लिए, क्योंकि आपको पहले से नॉलेज है और आप चैट जीपीटी जैसे टूल्स को यूज़ करके बहुत अच्छे से सारा कंटेंट प्रिपेयर करके उनके लिए ब्लॉग प्रिपेयर कर सकते हो। तो यहाँ पे जिस भी सब्जेक्ट की आपको नॉलेज है, अकाउंटिंग, टैक्सेशन या finance की, उससे रिलेटेड उनकी वेबसाइट्स पे ब्लॉग्स प्रिपेयर करने में उनकी हेल्प कर सकते हो। और यहाँ पे एक आर्टिकल लिखने के 500 से लेकर 1500 पर आर्टिकल आप चार्ज कर सकते हो। डिपेंड करता है कि, अ, वेबसाइट कितनी बड़ी है, आर्टिकल में कितने एफर्ट्स लग रहे हैं और वो कितना पे करने के लिए रेडी है। तो इस तरीके से आप कर सकते हो। अगर मंथ में आपने 10 आर्टिकल भी लिखे तो आपकी अर्निंग यहाँ पे सफिशिएंट हो जाती है। अगर आपने 2-3 क्लाइंट्स इस तरीके के ले लिए तो आपकी अर्निंग और ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है। फिर इसके बाद एक और आपके पास ऑप्शन आता है, that is e commerce accounting. देखो आज के टाइम पे ना ई कॉमर्स एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट हो गया है। आप देखेंगे बहुत सारे बिजनेसेस हैं जो ऑनलाइन मोड में वर्क कर रहे हैं, स्पेशली अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, मीशो, इस तरह पे भी सेल कर रहे हैं और उनकी अपनी वेबसाइट्स भी हैं। अब यहाँ पे क्या है कि उनके अगर आप स्पेशलाइजेशन कर सकते हो कि ई कॉमर्स को ही टारगेट करना है तो आप वो भी कर सकते हो। देखो पहले मैं कहूँगा कि बेस्ट है कि आप हर तरीके के क्लाइंट को हैंडल करो, सिर्फ ई कॉमर्स पे मत जाओ। बट अगर आपको लगता है कि ई कॉमर्स में एग्जिस्टिंग आपकी नॉलेज बहुत अच्छी है, आप वहाँ पे वर्क कर सकते हो, तो उनको भी आप अकाउंटिंग सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हो, किसी तरीके का कोई इशू उस चीज़ में नहीं है, ठीक है। तो इसमें क्या कर सकते हो, जो शॉपकीपर्स हैं या सेलर्स हैं जो ऑनलाइन मोड पे सेल कर रहे हैं, आप उनको उनकी डिटेल उनके सोशल मीडिया से लेकर, उनकी वेबसाइट से लेकर या उनकी अमेजन प्रोफाइल से लेकर उनको कॉन्टैक्ट कर सकते हो। और उसके अलावा बहुत सारी वेबसाइट्स पे, अमेजन, फ्लिपकार्ट पे आप देखेंगे तो एक सर्विस प्रोवाइडर का रजिस्ट्रेशन भी होता है, जहाँ पे आप एज अ सर्विस प्रोवाइडर की आप अकाउंटिंग सर्विसेज प्रोवाइड करते हो, वहाँ पे रजिस्टर कर सकते हो। इसमें आप एक वीडियो देखेंगे ना, प्लेलिस्ट, Youtube पे प्लेलिस्ट है, उस प्लेलिस्ट में है स्टूडेंट्स के इंटरव्यू। इंटरव्यू में बताया है कि अलग-अलग स्टूडेंट्स कैसे अर्न कर रहे हैं। तो उसमें एक स्टूडेंट है, ठीक है, तो उन्होंने ई कॉमर्स पे ही मेन फोकस करके अपना सारा वर्क ई कॉमर्स से करा है, क्योंकि उनको वो नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड से थे, उनके ई कॉमर्स में नॉलेज अच्छी थी, तो उन्होंने क्या किया, टैक्सेशन और अकाउंटिंग की स्किल्स डेवलप करी अपनी और ई कॉमर्स से अपना बिजनेस स्टार्ट किया। तो वो एक पार्ट रहता है, बट स्टार्टिंग में मैं कहूँगा कि अगर आप जीरो से स्टार्ट कर रहे हो और ई कॉमर्स में आपकी ऐसी कोई स्पेशल ग्रिप नहीं है, तो फिर बेटर है कि आप जनरल सभी को सर्विस प्रोवाइड करना स्टार्ट करो। यहाँ पे आपको अकाउंटिंग स्किल्स की नॉलेज होना जरूरी है। टारगेट्स जो क्लाइंट्स करोगे, मैंने आपको बताया है कि आप ऑनलाइन क्लाइंट्स जो ऑनलाइन सेल करते हैं उनको टारगेट करोगे। और यहाँ पे पोटेंशियल डिपेंड करता है कि आप कितने क्लाइंट्स को मैनेज कर पा रहे हो। अगर 10-15 क्लाइंट्स आपके हैं तो नॉर्मली थाउजेंड रुपीज़ पर क्लाइंट आप मंथली अर्न कर ही लेते हैं, तो दस-पंद्रह हज़ार रुपये आप यहाँ पे पार्ट टाइम वर्क में कर पाओगे और इसके लिए बहुत ज़्यादा टाइम डिवोट करने की ज़रूरत भी नहीं होती है। इसके बाद एक ऑप्शन रहता है जो मैं सजेस्ट बिल्कुल नहीं करूँगा, बट क्योंकि एक ऑप्शन है तो मेरी ड्यूटी बनती थी कि आपको शेयर करूँ। ये है इंटर्नशिप करना कहीं पर एज अ स्टाइपेंड। इसमें सबसे मेन ऑप्शन जो रहता है वो रहता है किसी सीए के अंडर में सीखना। आप किसी ऑफिस में जा रहे हो, सीए के अंडर में सीख रहे हो, तो वहाँ से आपको सीखने को मिल जाएगा और वो आपको सैलरी भी पे करेंगे। अगर आप बिल्कुल एज अ फ्रेशर जाओगे बिना किसी नॉलेज के, टैक्सेशन अकाउंटिंग की नॉलेज आपको पहले से प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं है, return filing, registration, client handling, ये सब चीज़ें नहीं आती हैं, तो आपको सीखने के लिए वहाँ पे ज़्यादा नहीं मिलेगा और उसके अलावा वहाँ पे सैलरी आपको या तो नहीं मिलेगी, मिलेगी तो बहुत थोड़ी मिलेगी। इसलिए बेस्ट होता है कि आप पहले अपनी स्किल्स को डेवलप करो, पहले टैक्सेशन अकाउंटिंग वगैरह ये सारी चीज़ें सीखो अच्छे से, देन सीए के अंडर में अगर आप चाहो तो वहाँ पे जॉब कर सकते हो और एक फिर आप वहाँ पे 15 से लेकर तीस हज़ार रुपये की सैलरी एक्सपेक्ट कर सकते हो, depending on your knowledge and location, उन सारी चीज़ों के ऊपर फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। बट हाँ, पंद्रह बीस हज़ार रुपये की नॉलेज सैलरी आप आराम से सीए फर्म में एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे यही है कि सीए फर्म में आप सीए के अंडर में अप्लाई कर सकते हो पहले, लेकिन सीख लेना, अदरवाइज दो तीन हज़ार रुपये की जॉब मुश्किल से मिलेगी और लंबे टाइम तक आप वर्क नहीं कर पाओगे, ग्रोथ भी नहीं मिल पाएगी अगर आपने पहले से नहीं सीखा। और बाकी फिर कुछ इंटर्नशिप ऑनलाइन में भी दिखती है, बट उसमें फ्रॉड्स भी काफ़ी होते हैं, तो थोड़ा सा आपको वेरीफाई करके अप्लाई करना रहेगा। तो जॉब पोर्टल्स पे और Linkedin के थ्रू आप वहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, जहाँ पे वो एज एन इंटर्न आपको हायर करते हैं और वो आपको सैलरी पे कर रहे होते हैं। अब इसके बाद यहाँ पे मेन अगर मैं पूरे इसके शॉर्ट में क्रक्स करता हूँ कि आपके पास क्या ऑप्शंस हैं और आप कैसे क्या ऑप्शन आपको सेलेक्ट करने चाहिए, then that is very important कि सबसे पहले आप देखो कि आपकी स्किल्स क्या हैं। अगर आपको लगता है कि टैक्सेशन, अकाउंटिंग, finance एमएसएमई, बैंक लोन से रिलेटेड, वेबसाइट डेवलपमेंट से रिलेटेड, इनमें से कुछ भी आपका बहुत स्ट्रांग है, तो आप सबसे पहले उसी से स्टार्ट करिए। अगर आपको लगता है कि नहीं मेरे पास ऐसी कोई स्किल नहीं है, तो बेस्ट है कि पहले आप अपनी स्किल्स को डेवलप करो। बिना सीखे आप अगर वर्क करने जाओगे तो कोई फ़ायदा नहीं है और आप अर्निंग के चक्कर में शुरू में पाँच छः हज़ार रुपये की जॉब कर लोगे तो पूरी लाइफ उसी में फंसे रह जाओगे। बेस्ट है थोड़ा सा प्रैक्टिकली सीखो, क्योंकि प्रॉब्लम क्या है ना, जो कॉलेजेस में सिखाया जाता है, मैक्सिमम कॉलेजेस में एजुकेशन सिस्टम ऐसा हो गया है कि वो आज वो सिखा रहे हैं जो मार्केट में चाहिए नहीं, तो वो जो आप वहाँ पे सीख रहे हो उसकी डायरेक्टली आपकी जॉब में कोई हेल्प नहीं मिलने वाली है, तो उसके बेस पे आपकी कोई अच्छी इनकम नहीं होने वाली है। तो उसके लिए आपको बहुत ज़रूरी है कि आप जो भी जिस भी फील्ड में आप अपना करियर बनाना चाह रहे हो उसकी प्रैक्टिकल स्किल्स अपने डेवलप करो, ठीक है। फिर इसके बाद मैं यही कहूँगा कि स्टार्ट जब कर रहे हो तो बेफिक्र रहिए, थोड़ा छोटे लेवल से भी स्टार्ट कर रहे हो, छोटे क्लाइंट्स भी मैनेज कर रहे हो, चलेगा, बट धीरे-धीरे आप उसको अपनी स्किल्स को डेवलप करते रहिए, ग्रो करते रहिए। और अगर स्टडी कर रहे हो तो डेफिनेटली स्टडी हैम्पर नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो अब आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि एक तो सिर्फ वीडियो को देखा, <laughs> वीडियो को देख के और एक एंटरटेनमेंट लिया, अगर आप यहाँ तक देख रहे हो तो आपने मतलब देखा तो पूरा सीरियसली है, क्योंकि 50% स्टूडेंट तो 50% वीडियोस पे छोड़ के चले जाते हैं, चाहे कोई भी वीडियो। आप यहाँ तक देख रहे हो तो बहुत इंपॉर्टेंट है, बट इसको सिर्फ देख के भूल जाना एक पार्ट होता है और इस पर एक्शन लेना वो एक सेकंड पार्ट होता है। जो एक्शन लेते हैं वहीं से तभी आप अर्न कर पाओगे। अगर देख के आप इसको ऐसे ही चल दिए तो फिर इस वीडियो को देखिएगा कोई बेनिफिट नहीं हुआ। अगर आप कॉमर्स बैकग्राउंड से तो मैं रिकमेंड करूंगा कि ऐप डाउनलोड करके वहां पे आप जरूर देखो कि कैसे अर्निंग करने के आपके पास स्कोप है और कैसे स्टूडेंट्स हाई अर्न कर रहे हैं। अदरवाइज यूट्यूब की प्लेलिस्ट पे भी आपको ऑप्शन मिल जाएगा, ऐप पे थोड़ा सा बेटर वे में मिल जाएगा। और दूसरी चीज़, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी, क्योंकि ये सब ऑप्शंस ना कोई नॉर्मली बताता नहीं है commerce students को, तो ये वीडियो अपने कॉमर्स फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करना ताकि उनको भी पता चले कि कॉमर्स वाले स्टूडेंट किसी से पीछे नहीं है और कॉमर्स एक बहुत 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 अच्छा करियर ऑप्शन है।